असलामु अलेकुम आजके आमार वीडियो टोपिक होलो What are the palace intrigues hedged by Cloudus against Hamlet? ए शर्ट कोश्चिनेर एंसर आमी एटिकोन हैंड नोट थेके आलतोना कोर्टा जाच्छी ना आमी होराशोरी इस्ताडी गाहिदेर रेफरेंस निये छी एबंग शेटीर बांगला उनुबादेर मोध हो दियेई आमी आमार वीडियो टी सेश कोर्बो आमी हैंड प्ले संक्रा अंत्वर की जतो गुलो शर्ट कोश्चिन सेट साजेशन देवा छे आमी सब गुले कमप्लीट कोर्बो खुब जूत इन छाल्ला सब गुलो कोश्चिनेर शर्ट कोश्चिनेर एंसार पेते चो क्राखुन आमर चैनेल ले आशा कोरी उपकृता हबेन एखुन आमी चोले जाच्छी शराशुरी प्रधान आलो चो नाई Claudius, the present king of Denmark, has usurped the rights of Hamlet to be the successor to the throne Yet he speaks of his affection as that of a father towards his son Denmark एर बर्तमान राजा Claudius बाजयाप्त कोरी नियेचे Hamlet एर ओधिकार सिंहाशन एर उत्तराधिकारी हुआ थेके एकी शाथे शे भालो बाशा नियो कथा बोलेट शे जामन टे एक जोन पितार थाके तार पूत्रे प्रती Thus Claudius is the arch villain who is the real intrigor in the play एभाबे Claudius होलो धोनु भिलेइन जेकीना प्रकृतो सरजंत्र कारी एई प्लेर And who is responsible for corruption of court life at the palace of Elsinore एभाउं एकी शाथे शेई दाई Elsinore Palace at court life ये जे corruption गुलो तोईरी होये चिलो शेगुलोर जन्नु There are several intrigues of Claudius in the play एप्लेटी ते Claudius अशेर बिभीना धोरने सरजंत्र लखो करा जाई He usurps the throne and the divine right of the king by murdering his brother in a crafty manner शे तर कुटकोशोलेर दारा किंग के हत्ता कोरे तर सिंहाशन एभाउं दिभाईन ओधिकार्टी के दखोल कोरे नाई It is given out that the king dies by a snake bite but in fact Claudius kills him by pouring poison into his air जोदियो एटा देया अचे जे king मृत्तु बरन करें शापेर कामोर दारा किंटु आशले बा प्रगित पक्खे Claudius तके हत्ता करे जखन तीनी बागाने घुमिये चिलें तार काने poison प्रभेशकरान और माध्धमे Then the queen is owed and on over easily by Claudius तार पर रानी बिधवा होय जाए एबं Claudius खुब शह जाए ताके जीते नें परहपस इबन बिफोर हिस मृर्दर प्रबाबली थ्रो फ्लैटरी खुब सम्भब बतो Claudius queen के आगेई तार मार्दरर पूरबेई जीते ने चिलें तार फ्लैटरी दारा Claudius's manner of consoling Hamlet, his management of the state affairs and his hasty remarriage with Gertrude seems to be parts of his palace intrigues Claudius said Hamlet के console करार माध्ध स्टेट एफेर गुलोर management करा एबं तार ज्रुतो पुनर बिबाहो करा Gertrude के इसब की छुई palace intrigue अर्थत प्राषाद सरजांचर अंग्ष हिसेबे बिबेच्च His intrigues against Hamlet become evident when he employs Rosencrantz and Guildenstern to former school fellows of Hamlet as spies over his strange behavior तार सरजांचर गुलो Hamlet एर बिरुधे आरो बेशी evident रर्थत आरो बेशी स्हामने आशे जखन शे Hamlet एरी दुजुन इसकूल बोंध हु Rosencrantz एबं Guildenstern के तार spy हिसेबे नियोग दाई कैनो Hamlet एतो strange behavior कर छे एटा जानार जोन्नो When Claudius is proved guilty by the play within the play, Hamlet becomes his bitterest enemy and so he sends him to England to do away with him जखन play within the play नाटक्तिर मध्ध दिये, Claudius guilty प्रमानित हुए तखन Hamlet हुए जाए तार सबचे bitterest enemy एर्थतो चोबी तिक तो एक जन शोत्रू एबं, Claudius Hamlet के England थेके उनेक दूरे पाठनों सरजन्च करे किन तू एकानियो तार इंट्रीग फेइल करे अथ तार सरजन्च रूगलो फेइल करे कैनोना Hamlet's ship जलोदो शुदारा एटाक्ड हुए एबं शे बाध्धो हुए तार नीजदे से पुनराई फिरे आशे The final intrigue of Claudius lies in his arrangement of the fencing match between Hamlet and Lortz as a plan to kill Hamlet by Lortz during the match Claudius एर शरबो शेश सरजन्च रूगलो निही तो था के Hamlet एबं Lortz एर मैच अरेंजमेंटेर मुद्धे क्यारोना एरेंजमेंटेर मुद्ध बा ए मैचेर माध्धो में Claudius चेज शिलो Lortz एर दारा Hamlet के हत्ता कुरते Here his evil plan turns against him to bring about his ruin, his death along with others किन्तु एखाने तार evil plan गुलो तारी बिरुद्धे दाराई एबं तार धंशो नियाशे शेव माराजाय अन्नननो देर साथे Thank you for listening, एब एमें सिलेबसेर शकूल सब्जेक्टेर सेच साजेशन देया शब रोकुम शर्ट कोश्चेन और एंसर पेते अभुश्वी चुक्राकुन आमर चैनल है And please keep subscribing